मोक्ष की हुई मौत, निशिगंधा बनी मोक्ष के बच्चे की माँ, निशिगंधा की बेटी निकली चुड़ैल। जी हाँ, दरअसल हम बात कर रहे हैं Colors TV show Suhagan Chudail की, जिसका आने वाला एपिसोड काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। जहां शो के अपकमिंग ट्रैक में हम देखेंगे कि किस तरीके से मोक्ष की मौत होती है, जहां पर निशिगंधा मोक्ष से ये कहते हुए नजर आती है कि मोक्ष के बच्चे की मां बनने वाली है निशिगंधा। निशिगंधा को मोक्ष ने एक बहुत बड़ी खुशी दी है और ऐसे में मोक्ष निशिगंधा को अकेला छोड़कर नहीं जा सकता है। तो वहीं दूसरी ओर महासुर ये सारी बातें सुन लेता है और फिर निशिगंधा से कहने लग जाता है कि चुड़ैल की संतान भी शैतान पैदा होती है और इस बात से शायद निशिगंधा अनजान है, लेकिन इसका खामियाजा निशिगंधा को भुगतना पड़ेगा। तो वहीं कुछ सालों के बाद की कहानी दिखाई जाती है, जहां पर निशिगंधा ने एक बेटी को जन्म दिया है जो कि अब काफी हद तक बड़ी भी हो गई है, लेकिन निशिगंधा की तरह ही वेशभूषा में नजर आ रही है। ये बच्ची भी ठीक निशिगंधा की तरह ही चुड़ैल की भांति है। इस बच्ची के पैर भी उल्टे नजर आ रहे हैं। ऐसे में कहानी काफी ज्यादा दिलचस्प मोड़ ले सकती है, कहीं ना कहीं सीजन टू का आगाज भी हो सकता है। वेल, तो इस पे क्या है आपकी राय, हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।